हेलो दोस्तों, tricks for All students में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। देखिए दोस्तों, यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट Question Paper हम डिस्कस करेंगे। देखिए, रंगमंच का जो आपका सब्जेक्ट है, अभी पहले आपके सब्जेक्ट आपके first semester में रंगमंच का सब्जेक्ट नहीं हुआ करता था, इसलिए अभी तक इसका कोई भी Question Paper अवेलेबल नहीं था। लेकिन अभी कुछ बच्चों के एग्ज़ाम हो रहे हैं रंगमंच को लेकर, और अभी कुछ ही, अभी फ़िलहाल एक दो दिन पहले ही रंगमंच का एक एग्ज़ाम हुआ है और हमें इसका Question Paper हमारे पास अवेलेबल है। तो यही कहूँगा कि रंगमंच का ये पहला Question Paper है, अभी तक पहली बार रंगमंच का अभी एग्ज़ाम हुआ था, तो आप इसको देख सकते हैं। 2023 का ये Question Paper है, अभी कुछ दिन पहले ही ये एग्ज़ाम हुआ है। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखना, मोस्ट इंपॉर्टेंट Question Paper है, आपको कई सारी चीज़ें यहाँ पर ये बताएगा। तो नॉर्मली अभी प्रोग्राम वाले बच्चों का ये हुआ था, तो रंगमंच का ये Question Paper है, इसे आप देख सकते हैं। यहाँ पर सबसे बड़ी चीज़ आपको यहाँ पे पहले जो छात्रों के लिए निर्देश दिया होगा वो आपको पढ़ लेना, और यहाँ पे मार्क्स देखो ये 80 नंबर का है, ठीक है। देखो छात्रों के लिए निर्देश एक बार ज़रूर पढ़ना, क्योंकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा हम देख रहे हैं कि यहाँ पर बहुत ज़्यादा ऊपर नीचे सारी बातें हो रही हैं। हर सब्जेक्ट में अलग-अलग चीज़ें यहाँ पे निर्देश देखने को मिल रहे हैं। जैसे कि यहाँ पर लिखा है सभी प्रश्न करना अनिवार्य है, ठीक है। यहाँ पर जितने भी प्रश्न हैं वो सभी के सभी करने, कोई भी क्वेश्चन छोड़ना नहीं है। लेकिन फिर भी यहाँ पर आप देखो तो यहाँ पे जितने भी क्वेश्चन है उसमें अथवा कर कर दिया गया है, चाहो तो आप ये वाला कर लो, चाहो तो ये वाला कर लो। तो यहाँ पर जो रंगमंच का पहला क्वेश्चन है वो है कि भरत मुनि का नाट्यशास्त्र रंगमंच का आधार है, मूल्यांकन कीजिए। अब जो मैंने आपको लेक्चर वन पढ़ाया था, यूनिट वन का जो आपका चैप्टर वन था उसका लेक्चर वन पढ़ाया था, पूरा का पूरा जो भी बातें मैंने आपको पढ़ाई हैं वो सारी आप इसमें लिख सकते हो। इसके अलावा भरत मुनि के नाट्यशास्त्र का महत्व वगैरह भी आप यहाँ पर बता सकते हो, काफ़ी कुछ लिख कर यहाँ पे अपना आंसर अच्छा सा लिख सकते हो। यहाँ पे एक बात ध्यान देना कि जो आपका Question Paper है वो आपको दो घंटे का टाइम दे रहा है। वैसे तो अब एग्जैक्ट अभी भी नहीं पता कि आपको कितना टाइम मिले, लेकिन फिर भी जो रंगमंच का भी एग्ज़ाम हुआ था उन बच्चों को दो ही घंटे दिए गए थे। तो यहाँ पर आप लिखते समय ध्यान रखना टाइम का, लेकिन फिर भी कोशिश करना चार पेज से ज़्यादा छोटा आंसर आपका ना हो। तो यहाँ पे आप पहला, आपने पहला क्वेश्चन देखा, अब पहले क्वेश्चन में ही भरत मुनि का ये आपको लिखना था। इसके अलावा अथवा करके यहाँ पे दिया गया है हिंदी के पारंपरिक रंगमंच में रामलीला पर प्रकाश डालिए। तो ये वाला तो थोड़ा सा टफ लग रहा है, लेकिन जिसको ये अच्छे से आता हो वो ये वाला कर ले, अदरवाइज़ ये वाला क्वेश्चन आप कर सकते थे उस एग्जाम में, या फिर ऐसा क्वेश्चन आप कर लेना। तो यहाँ पे आपको समझ में आ रहा है अथवा का मतलब दोनों में से आपको कोई एक चूज़ करना होता है। इसके अलावा दूसरा ऑप्शन है यहाँ पर प्रस्तुति प्रक्रिया। यहाँ पे दूसरा क्वेश्चन है प्रस्तुति प्रक्रिया के विभिन्न चरणों का परिचय देते हुए पूर्व अभ्यास के महत्व को रेखांकित कीजिए। मतलब देखना यहाँ पर आपको लिखना है प्रस्तुति प्रक्रिया के अलग-अलग आपको चरणों को हल्का-हल्का यहाँ पे समझाना है, लेकिन जो पूर्व अभ्यास होता है, जो रिहर्सल होता है, उसको थोड़ा डिटेल में आपको समझाना है। देखिए वीडियो में आपको इतना डिटेल में आपको पढ़ाया गया है कि अगर आपने एक बार वीडियो देख ली तो आपको इतना कुछ याद हो जाएगा कि अगर आप कुछ बातें एग्जाम में भूल भी जाते हैं तब भी आप इतना लिख देंगे कि टीचर आप उतनी बातों से ही संतुष्ट हो जाएगा।
अब दूसरे क्वेश्चन में एक अथवा कर कर भी ऑप्शन है, जैसे कि अभिनय के चार प्रकारों का परिचय देते हुए वाचिक अभिनय का की विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। देखो कुछ नहीं करना आपको, जो भी ये डायरेक्टली एक चैप्टर है अभिनय के प्रकार वगैरह से संबंधित, आई थिंक यूनिट फोर में आपको मिलेगा ये, एग्जैक्ट मुझे याद नहीं आ रहा, लेकिन playlist में आप देखेंगे तो आपको ये चैप्टर का नाम भी मिल जाएगा। तो अभिनय के चार प्रकार होते हैं, ये आपको मैंने पढ़ाया है, आप ये बता देना अभिनय क्या होता है, ये आप बता देना थोड़ा बहुत। उसके बाद अलावा वाचिक अभिनय को आप ज़्यादा अच्छे से यहाँ पर स्पष्ट करेंगे। यहाँ पे देखो दोस्तों, मैं ये नहीं कह रहा यही क्वेश्चन आएंगे, लेकिन ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आप एक बार देख सकते हैं, इन्हें हल्का सा समझ सकते हैं, ठीक है। मैं आपको बस हल्का सा बता रहा हूँ कि इसमें आप क्या-क्या लिख सकते हैं, क्योंकि बहुत बच्चे कहते हैं ना आपने क्वेश्चन तो बता दिया लेकिन आंसर क्या लिखें, तो उसके लिए आंसर भी थोड़ा सा बता रहा हूँ मैं। बाकी ये Question Paper आपके लिए इंपॉर्टेंट है। दृश्य परिकल्पना रंगमंचीय प्रस्तुति में क्या भूमिका निभाती है, स्पष्ट कीजिए, ये क्वेश्चन है, ठीक है। इसे देख लीजिए आप, आपको मिल जाएगा आंसर। अगर आप वीडियोस देखेंगे आपको playlist में सारी बातें मिल जाएंगी। सफल नाट्य प्रस्तुति में सेट और ब्रोशर निर्माण की क्या भूमिका होती है। सेट मैंने आपको यूनिट फाइव में पढ़ाया है और ब्रोशर के बारे में मैंने थोड़ा सा पढ़ाया है यूनिट फाइव में ही, तो आप सेट वगैरह के बारे में ज़्यादा कुछ लिखकर ब्रोशर के बारे में हल्का सा लिख देंगे, आपका पूरा ये आंसर हो जाएगा। इसके अलावा यहाँ पे लास्ट में एक क्वेश्चन था जिसमें आपको चार ऑप्शन में से दो ऑप्शन करने थे, ठीक है, दस दस मार्क्स मार्क्स के हैं ये, तो दो ऑप्शन आपको करने थे, कोई से भी दो ऑप्शन, जैसे कि मान लो ब्रोशर निर्माण आपको आता है तो इस पर इसको लिखो, नहीं तो नहीं। अगर आपको ये वाला ऑप्शन अच्छा लग रहा है थिएटर गेम्स वाला तो आप गेम्स वाला लिख लो। इसके अलावा आलेख का चयन लिख लो, ये इजी इजी टॉपिक है, आप कर सकते हो। मतलब चार में से दो ऑप्शन आपको करने थे इसमें। सिंपल सी बात बता रहा हूँ, इंपॉर्टेंट कितने हैं या नहीं। यहाँ पे आपने एक चीज़ इंपॉर्टेंट देख, देख ली कि सारे क्वेश्चन अगर आपको करने होंगे एग्जाम में तो ध्यान देना आपको साथ में दो ऑप्शन दिए जाते हैं, दो में से आपको एक चूज़ करना है, आप चाहे जो चूज़ कीजिए। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप ये वाला जो क्वेश्चन होगा एग्जाम में डायरेक्ट लिख देंगे, कोई दिक्कत नहीं होगी। देखो आ, ऐसे लिखना आंसर नहीं, पहले लिख देना क्वेश्चन, पहले लिखना एग्जाम में क्वेश्चन वन, और आपको अगर ये वाला करना है तो ये वाला हिंदी में लिख दो, अगर अदरवाइज ये वाला करना है तो अथवा लिखकर फिर ये वाला क्वेश्चन लिख देना, ठीक है। मतलब जैसे कि मान लो मुझे करना है ये वाला, बाई चांस मान लो मुझे ये वाला करना है एग्जाम में, तो मैं लिखूंगा क्वेश्चन नंबर वन, लिखूंगा अथवा और फिर लिख दूंगा ये। इससे क्या है, बिल्कुल भी कंफ्यूजन नहीं होगी, टीचर को समझ जाएगा टीचर कि ये वाला आप लिख रहे हैं। और वैसे भी चार ही क्वेश्चन तो आपको लिखने हैं, तो इसमें ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा, आप इसको लिख भी सकते हैं एग्जाम में, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे अगर बात की जाए कि ये क्वेश्चन कितने इंपॉर्टेंट है, देखो दोस्तों हो सकता है कि क्वेश्चन आपको बदल के दिया जाए, क्योंकि टीचर भी होशियार हैं, वो भी, उन्हें भी पता है कि भाई ये पेपर आ चुका है तो ज़रूर नहीं कि डिट्टो यही छाप दें वो, तो थोड़ा बहुत बदलाव करेंगे। लेकिन अगर आपने playlist अच्छे से देख ली, ठीक है, अगर आपने playlist अच्छे से देखी है, अगर आपने playlist के अकॉर्डिंग सारे चैप्टर्स पढ़ रखे हैं तो कोई दिक्कत ही नहीं। और यहाँ पे ध्यान देना, जितने चैप्टर्स आपको पढ़ाए गए हैं वो सारे पढ़ लो, हंड्रेड परसेंट पढ़कर जाओ, आपका कुछ होगा ही नहीं।
कुछ होने का मतलब है आपके आपके नंबर वगैरह कम नहीं आएंगे, आप हमेशा मतलब आपके बहुत अच्छे मार्क्स आएंगे। playlist के अकॉर्डिंग तैयारी करो। हाँ, ये Question Paper आपको एक आइडिया देता है कि इस इस तरह के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएंगे और यही है कि यहाँ पर आठ क्वेश्चन दिए गए हैं अथवा कर कर दिए गए हैं और आपको चार करना होगा। चार पेज से कम कोशिश करना एक भी आंसर ना लिखा जाए। लास्ट में ये जो दो ऑप्शन दिए गए थे इन पे दो दो पेज के आप आंसर लिख देना, ठीक है। उम्मीद करता हूँ सारी बातें आप समझ रहे हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, comment करके अपना फीडबैक जरूर देना। Thank you.